umesh pal हत्याकांड मामले की बात कर लेते हैं, जिसके संदर्भ में एक नया CCTV फुटेज सामने आया है। सफेद कार से भागते दिखे हमलावर इस फुटेज में। सफेद कार में अतीक का बेटा असद, सड़क पर बम फेंकते निकले हमलावर गुड्डू मुस्लिम अरमान बाइक पर भागते दिखाई दे रहे हैं। तो देखिए, एक और CCTV फुटेज सामने आया है। देखिए, ये जो गाड़ी है, देखिए किस तरीके से एक छोटा धमाका भी करने की कोशिश की गई, बम फेंकते हुए दिखाई दिए जब ये लोग निकले और इसके बाद में पीछे से बाइक पर फरार होते दिखाई दिए बाकी तमाम लोग, जिसमें गुड्डू मुस्लिम बैठा हुआ दिखता है, अरमान है इस बाइक पर। और ये CCTV फुटेज एक और नया सामने आया है umesh pal हत्याकांड मामले से जुड़ा हुआ। जाहिर है पुलिस को इन्वेस्टिगेशन में इस फुटेज से भी खासी मदद मिलेगी। आपको बता दें कि एक नया CCTV फुटेज सामने आया। गोली लगने के बाद गली में भागता दिखा umesh pal. गुड्डू मुस्लिम के बम से जख्मी हुआ था। पुलिसकर्मी उमेश को गली में गोली मारता दिख रहा है। असद प्रयागराज शूटआउट का सबसे नया video सामने आया है। प्रयागराज के धूमनगंज में 24 फरवरी को हुए शूटआउट का सबसे नया video सामने आया है। CCTV फुटेज में स्पष्ट दिख रहा है कि umesh pal पर हमला हुआ और फिर वो किस तरीके से गली से गुजरता हुआ दिखाई दे रहा है अपनी जान बचाने के लिए। हमलावर अतीक का बेटा umesh pal को खदेड़ कर गोली मारता है। umesh pal की गली का video है इसमें। इस शूटआउट की पूरी कहानी अब इस CCTV फुटेज के बाद साफ-साफ स्पष्ट समझ में आती है। umesh pal हमले के बाद गली के अंदर भागते हैं। umesh pal के पीछे सुरक्षा में तैनात गनर भी भागते हैं, लेकिन असद umesh pal को शूट करता है। umesh pal का गनर बचकर गली में भागता है, तब तक अतीक का गुर्गा गुड्डू मुस्लिम बम से हमला कर गनर को उड़ा देता है। तो ये CCTV फुटेज सामने आया है, जिसके बाद पूरी क्रोनोलॉजी घटना की जो है वो सिलसिलेवार तरीके से स्पष्ट दिखाई देती है कि दरअसल घटना के रोज किस तरीके से इस पूरी वारदात को अंजाम दिया गया। umesh pal किस तरीके से अपनी जान बचा करके इस हमले के बाद गली की तरफ भागते दिखे, पीछे उनका गनर उनके बचाव के लिए भागता दिखा, लेकिन हमलावरों ने कोई मौका नहीं छोड़ा।